हेलो दोस्तों, मैं सोनू आज आपको प्रत्यावर्ती धारा तथा दिष्ट धारा में अंतर तथा प्रत्यावर्ती धारा की परिभाषा और दिष्ट धारा की परिभाषा बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहिए और चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट जानकारी आपके लिए यह है कि मैं आपको वीडियो क्यों नहीं दे पाया, क्योंकि मैं आपकी पीडीएफ तैयार कर रहा था। तैयार पीडीएफ आपकी हो चुकी है, सारी पीडीएफ मैं आपको चार पार्ट तक केमिस्ट्री और चार पार्ट तक फिजिक्स में प्रोवाइड करवा चुका हूँ। आप वहाँ से जाकर डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। और अब मैं आपको फाइनली फाइनली वीडियो देने लगा हूं। तो दोस्तों आज आप मोस्ट इम्पॉर्टेंट जानकारी है कि मैं आज आपको बुक में पढ़ा रहा हूं, ना कि बोर्ड में। तो आप मुझे आप आज आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि बोर्ड में पढ़ाना बेटर है या बुक में, क्योंकि कोई कोई उसमें कमेंट करता है कि सर ब्लैक बोर्ड में लाइट बहुत तेज़ी से मार रहा है, इसलिए अब मैंने फैसला किया कि मैं अब इसको वीडियो को आपकी बुक में बना के ही देता हूं। तो दोस्तों आज आइए जान लेते हैं प्रत्यावर्ती धारा की परिभाषा के बारे में। मैं यहाँ दोस्तों आपको ट्रिक से बताऊंगा, आपको कुछ याद करने की आवश्यकता नहीं, सब कुछ याद हो जाएगा, बस वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो दोस्तों प्रत्यावर्ती धारा वह धारा है, दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, प्रत्यावर्ती धारा वह धारा है जैसे कि मान लीजिए कोई धारा है, ac करंट है, ये ये ac करंट होता है दोस्तों। ac करंट बोले तो ये जो आपकी लाइट होती है वो प्रत्यावर्ती धारा का करंट होता है, अल्टरनेट करंट बोलते हैं इसको। तो दोस्तों ये जो धारा होती है आपकी, तो ये समय के साथ साथ निरंतर प्रत्येक चक्र पर बदलती रहती है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर कोई एक परिपथ दिया गया है, मान लेते हैं दोस्तों यहाँ पर कोई एक परिपथ दिया गया है, इस पर यहाँ पे यहाँ से मैंने मान लिया वैद्युत धारा प्रवाहित करी, तो इस इतने इतने चक्र में घूमने के बाद ये एक चक्र जैसे इसका यहाँ तक पूरा होगा, ये तुरंत ही धारा समय के साथ साथ तुरंत दिशा बदलती रहती है, वह क्या कहलाती है, प्रत्यावर्ती धारा कहलाती है। तो आप बोल देंगे वह प्रत्यावर्ती धारा वह धारा है जो समय के साथ साथ अपनी दिशा बदलती रहती है, प्रत्यावर्ती धारा कहलाती है। तो दोस्तों उम्मीद है आपके समझ में आ गया होगा प्रत्यावर्ती धारा क्या है। और प्रत्यावर्ती धारा अब वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये पूछा जाने वाला टॉपिक है। आपको बस यही कहना है प्रत्यावर्ती धारा वह धारा है जो प्रत्येक चक्र में अपनी दिशा बदलती रहती है या फिर समय के साथ साथ अपनी दिशा बदलती रहती है। तो यहाँ पर मैं पहले परिभाषा लिखने वाला नहीं हूँ दोस्तों, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, वहाँ से जाकर आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको समझा दिया। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूँ दिष्ट धारा क्या होती है। तो ये दिष्ट धारा हो गई दोस्तों। तो मैंने आपको प्रत्यावर्ती धारा में बताया कि प्रत्यावर्ती धारा वह धारा है जो समय के साथ साथ ये प्रत्येक चक्र पूरा हो जाता है जैसे ही, तो वह धारा की दिशा बदल देती है। परंतु दिष्ट धारा क्या होती है समझिएगा गौर से। दिष्ट धारा कहेंगे आप, दिष्ट धारा कहेंगे आप दिष्ट धारा वह धारा है जो एक ही दिशा में प्रवाहित होती रहती है। दोस्तों आपको क्या कहना है, दिष्ट धारा वह धारा है जो एक ही दिशा में प्रवाहित होती रहती है, अल्टरनेट चक्कर नहीं लगाती, अल्टरनेट बदलती नहीं है, परिवर्तित नहीं होती है, वो दिष्ट धारा कहलाती है। और जो एक किसी परिपथ में, आप कहेंगे किसी परिपथ में बहने वाली धारा, किसी परिपथ में बहने वाली धारा समय के साथ यदि अपनी दिशा बदल ले तो प्रत्यावर्ती धारा, यदि किसी परिपथ में समय के साथ अपनी दिशा ना बदले, एक ही दिशा में प्रवाहित होती रहे, वह दिष्ट धारा कहलाती है। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा कि प्रत्यावर्ती धारा क्या है, दिष्ट धारा क्या है, आपके समझ में आ गया होगा। एक बार मैं इसकी दोबारा से एक्सप्लेन कर देता हूँ प्रत्यावर्ती धारा की। अब प्रत्यावर्ती धारा की परिभाषा बता रहे हैं, इसलिए बोलेंगे प्रत्यावर्ती धारा वह धारा है प्रत्यावर्ती धारा वह धारा है जो समय के साथ साथ अपनी दिशा बदलती रहती है, या फिर बोलेंगे प्रत्यावर्ती धारा वह धारा है जो प्रत्येक चक्र में अपनी दिशा बदलती रहती है। और इसको बोलेंगे दिष्ट धारा को, दिष्ट धारा वह धारा है जो समय के साथ साथ अपनी दिशा नहीं बदलती, या फिर बोलेंगे दिष्ट धारा वह धारा है जो एक ही दिशा में प्रवाहित होती रहती है। तो उम्मीद करूंगा दोस्तों कि ये आपके समझ में आ गया होगा। चूंकि मुझे दोस्तों इनका अंतर बताना था, तो एक अंतर तो आप पहला अंतर इसमें लिख सकते हैं, आ जाए प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा में अंतर। तो प्रत्यावर्ती धारा में जो मैंने डेफिनेशन बताई और दिष्ट धारा में जो मैंने डेफिनेशन बताई। अब इसके बाद आ जाते हैं इसकी सेकेंड पॉइंट पर, अंतर बता रहा हूँ दोस्तों। मैंने यहाँ पे परिभाषा भी कंप्लीट कर दी और अंतर कंप्लीट कर दिया। यहाँ पे प्रत्यावर्ती धारा और यहाँ पे हमारा चल रहा है दिष्ट धारा। तो यहाँ पे दोस्तों दूसरा जो प्रत्यावर्ती धारा का वो का वो है दूसरा पॉइंट। तो दूसरा पॉइंट ये है दोस्तों कि A C voltage, A C current यानी कि प्रत्यावर्ती धारा को के ए सी करंट के ट्रांसफार्मर को लगाकर, जब आप ट्रांसफार्मर लगा लेते हैं तो क्या करते हैं बताइए ज़रा। जब आप ट्रांस कमेंट में तुरंत बताइए ज़रा, मैं देख रहा हूं आपके कमेंट कि ट्रांसफार्मर में जैसे ही आप ए सी करंट या फिर ट्रांसफार्मर लगा लेते हैं ए सी करंट में, ए सी करंट में तो उसका क्या फ़र्क होता है, ट्रांसफार्मर का क्या कार्य होता है। ट्रांसफार्मर का दोस्तों कार्य ये होता है कि निम्न वोल्टेज को उच्च वोल्टेज में कन्वर्ट कर दे और उच्च वोल्टेज को निम्न वोल्टेज में कन्वर्ट कर दे। कहने का मतलब ये है कि यदि स्टेबलाइजर तो आपने देखा ही होगा, स्टेबलाइजर का काम होता है यदि अधिक बिजली है तो उसको आप कम कर लीजिए, अगर कम बिजली है तो उसको आप अधिक कर लीजिए, उसमें एक बटन लगा हुआ होता है। इसी प्रकार ये होता है उच्च उच्च बिजली को यानी कि उच्च करंट को निम्न करंट में और निम्न करंट को उच्च करंट में ए सी में प्रत्यावर्ती धारा में कन्वर्ट किया जा सकता है, परंतु डी सी दिष्ट धारा में यह संभव नहीं है। अब ये दोस्तों क्यों संभव नहीं है दिष्ट धारा में? ये इसलिए संभव नहीं है कि दिष्ट धारा में ट्रांसफार्मर कार्य नहीं करता है, परंतु प्रत्यावर्ती धारा में ट्रांसफार्मर कार्य करता है और ट्रांसफार्मर का कार्य होता है उच्च उच्च करंट को निम्न करंट में और निम्न करंट को उच्च करंट में प्रवाहित करना। तो दो पॉइंट उम्मीद करूंगा आपके समझ में आ गए होंगे। वीडियो थोड़ा लॉन्ग जा रहा है दोस्तों, इसलिए मैं आपको एक पॉइंट और बताता हूं। तो दोस्तों अगला पॉइंट है ac सप्लाई के, किस सप्लाई के दोस्तों, ac सप्लाई के, ac सप्लाई के, ac सप्लाई के सिंगल फेज में, किसमें दोस्तों, सिंगल फेज में, सिंगल फेज में एक तार को, एक तार को हम क्या बोल देते हैं, फर्स्ट तार जो होता है उसको हम बोल देते हैं फ्यूज तार। क्या बोलते हैं दोस्तों, फ्यूज तार। तथा दूसरे तार को हम बोल देते हैं उदासीन तार। क्या तार बोल देते हैं, उदासीन तार। अब यहाँ आ जाते हैं दिष्ट धारा की तरफ। तो दिष्ट धारा में दोस्तों यही फर्क समझ लीजिए, क्या फर्क होता है। तो दिष्ट धारा में दोस्तों जो फर्क होता है तो वह होता है कि प्लस माइनस होता है बैटरी में, आपने देखा होगा। तो इसमें आप कह देंगे सिंगल फेज के dc वोल्ट के सिंगल फेज में पहले तार को क्या मान लेते हैं दोस्तों, पहले तार को हम धनात्मक ले लेते हैं और दूसरे तार को हम ऋणात्मक ले लेते हैं। कैसा ले लेते हैं, ऋणात्मक ले लेते हैं। मुझे उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो मुझसे बहुत अच्छे से नहीं बन पाया, क्योंकि बुक पर भी वीडियो बहुत अच्छा बनता है, लेकिन ये मुझसे नहीं हो पाया। तो आप कमेंट करके बताइएगा कि मैं बोर्ड पर पढ़ाऊँ या फिर आपको इसी पर बताया जाए। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं।